हेलो दोस्तों, ज्योति मौर्य और alok maurya के केस में एक नए खुलासा निकल के आ रही है। ज्योति मौर्य और alok maurya के बीच होगा समझौता, आप सब जानते होंगे, लेकिन अब ज्योति मौर्य वापस लेंगे तलाक का केस और मेन सुनवाई 6 दिसंबर को है। 6 दिसंबर को फैसला हो जाएगा कि ज्योति मौर्य alok maurya के साथ रहती हैं कि नहीं। 6 दिसंबर आप नोट कर लीजिए, आने वाला है। ज्योति मौर्य और alok maurya के बीच समझौते के आसार बने रहे हैं। ज्योति मौर्य और alok maurya के मामले की सुनवाई के लिए कोर्ट नहीं पहुंची। यूपी के चर्चित SDM jyoti maurya उनके सफाई कर्मी पति alok maurya के बीच विवाद का मामले में ज्योति मौर्य के तलाक पर अर्जवाई, अर्जी सुनवाई टल गई है। प्रयागराज के जिले अदालत में फैमिली कोर्ट में आज सुनवाई होनी थी। वकीलों के हड़ताल के चलते आज तलाक अर्जी पर सुनवाई नहीं हो सकी। हालांकि अदालत में आज ज्योति मौर्य और alok maurya दोनों ही पेश नहीं हुए। दोनों के वकील की ओर से कोर्ट में हाजिर माफी लगाई गई। 6 दिसंबर को मामले की अगली सुनवाई होगी। पिछले सुनवाई में भी कोर्ट ने में SDM jyoti maurya और उनके पति पेश नहीं हुए थे। उम्मीद जताई जा रही थी कि ज्योति मौर्य और उनके पति alok maurya, alok maurya के बीच आपसी समझौता हो सकता है। पति alok maurya ने SDM jyoti maurya पर लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों की शिकायत पहले ही वापस ले ली है। चर्चा है कि ज्योति मौर्य भी तलाक पर केस जल्दी वापस ले सकती हैं। पीसीएस अफसर बनने के बाद ज्योति मौर्य और पति alok maurya के संबंध में दरार आ गई थी। आलोक ने ज्योति मौर्य और होमगार्ड कमांडेंट manish dubey से संबंध होने का आरोप लगाया था। ज्योति मौर्य ने अपने पति alok maurya और उनके परिवार के लोगों का दहेज उत्पीड़न का धूमनगंज थाने में केस दर्ज करार रखा है। दोनों के बीच विवाद का मामला सोशल मीडिया पे खूब वायरल हो रहा है। ज्योति मौर्य और alok maurya के बीच विवाद का मामला सुर्खियों में बना है। alok maurya ने ज्योति मौर्य की शादी साल 2010 में हुई थी। बाद में 2015 में यूपीएस में SDM के पद पर ज्योति मौर्य का चयन हो गया। ज्योति मौर्य ने SDM के पद पर सोलहवीं रैंक हासिल की थी। ज्योति मौर्य इन दिन बरेली में चीनी मिल में जीएम के पद पर तैनात है, जबकि पति alok maurya पंचायत विभाग में प्रतापगढ़ जिले में चपरासी के पद पर कार्यरत है। हालांकि alok maurya ने ज्योति मौर्य के खिलाफ भ्रष्टाचार की शिकायत वापस ली है, जिस।